इसी बात को दर्शाता है सेल साइकिल। जब सेल बड़ा हो जाता है थोड़ा सा साइज में तो वो टूट जाता है, डिवाइड करता है, माइटोसिस शो करके दिखाता है और डॉटर सेल्स पैदा करता है। इस सारी प्रक्रिया को सेल साइकिल कहते हैं, जिसमें सेल डिवीज़न भी आ जाती है। सेल साइकिल एक पूरा चक्र है, जैसा कि साइकिल बता रहा है। कहीं ना कहीं इसमें थोड़ी सी एक्चुअल सेल डिवीज़न भी आती है और बाकी बहुत सारे हिस्सों में ये भी बटा हुआ है। ये पूरा चक्र, चक्र को इंग्लिश में सेल साइकिल कह देते हैं। ये steps, the various stages by which a cell, the sequence, the various sequences, steps by which a cell, number one, doubles up its DNA or RNA, whatever the case may be, produces cell parts, it can be proteins and other constituents. Number three, divides into two daughter cells finally. एक बार ह्यूमन सेल और यीस्ट सेल में रेस हुई। कैसी रेस? कि देखें कौन कितनी जल्दी मल्टीप्लाई करके दिखाता है। इसके लिए दोनों को कल्चर में डाला गया, लेबोरेटरी में कल्चर प्रदान किया गया यीस्ट सेल को और ह्यूमन सेल को, यानी food, nutrient, some liquid diet. The time starts now. Ton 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 ton. Human cell दिन को शुरू हुआ, शाम बीत गई, रात्रि आ गई, चंदा मामा आ गए, तारे आ गए और ह्यूमन सेल डिवाइड नहीं हुआ। इसने पूरे 24 घंटे लगा दिए, पूरा एक दिन लगा के डिवाइड किया जी दो डॉटर सेल्स में, 24 घंटे लगा दिए on an average in culture. ये सेल जीत गया केवल 90 मिनट्स में। इसने दो डॉटर सेल्स बना के दिखा दिए। जीत किसकी हुई? ये सेल की। इस सबसे हमें क्या समझ में आया कि हर सेल का अपना अपना तरीका है डिवाइड करने का। कोई बहुत लंबा टाइम लेता है डिवाइड करने में, यानी कि उसका सेल साइकिल लंबा होता है खिंचा हुआ। किसी का सेल साइकिल बड़ा कम होता है, चक्र डिवाइड करने का चक्र। तो ह्यूमन सेल ने ऐसा क्या किया कि इसके 24 आवर्स लग जाते हैं on an average in a culture, culture medium. करता क्या ये आखिर ह्यूमन सेल डिवाइड करने के लिए? अरे भाई डिवाइड ही तो करना है। ये है, ये बड़ा सा जो गोला मारा हुआ है ये है सेल साइकिल का चित्र, जो कि कौन शो कर रहा है? ये ह्यूमन सेल। सेल डिवीजन जो एक्चुअली हुई है ना, एम, कैपिटल एम से दर्शाई जाती है, जिसमें एक्चुअली वो टूटा है, वो तो इतनी सी है, ये येलो सी, इतना भाग है, यानी एक घंटे का टाइम लिया है उसने, माइटोसिस ने, ये एम ने, सेल डिवीजन ने एक्चुअल। लेकिन 24 घंटे में से बाकी के जितने भी हैं, एक घंटा माइनस करके जितना भी टाइम था वो सेल ने विश्राम किया। अरे ये लेटा हुआ है, रेस्टिंग स्टेज दिखा रहा है ये तो सेल की, ज ज ज ज ज ज ज नैपिंग टाइम। अरे नहीं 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 नहीं, पहले साइंटिस्ट बहुत पहले इस पूरी स्टेज को, ये जो थी ना, कहते थे कि विश्राम का वक्त है जी, रेस्टिंग स्टेज है ये, और इसको बोलते थे interphase, the time when the cell takes rest. लेकिन it was wrong notion by the scientist. अध्ययन से पता चला, अरे ये तो जैसे हाउसवाइफ नहीं होती बेचारी, भाई सारा काम वो करे लेकिन कहलाए कि बिल्कुल इनएक्टिव है जी, कुछ नहीं कर रही जी, जॉब नहीं है। लेकिन इंटरफेज बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट, अ, ड्यूरेशन है, इंटरफेज की स्टेज है जिसमें सेल रेस्ट नहीं कर रहा होता, वो बहुत एक्टिव होता है उस दौरान, ये पाया गया। क्यों? क्योंकि it is actually preparing for the cell division to take place. Cell ऐसे ही थोड़ा ना टूट जाएगा, उसको बहुत सारा डीएनए, बहुत सारा आरएनए एक्स्ट्रा चाहिए, क्रोमोसोम एक्स्ट्रा चाहिए, material, chromatin material double up होना चाहिए, तब जाके दो सेल बन पाएँगे, नहीं तो कैसे बनेंगे। This is the diagram of the cell cycle undergone by any cell which is about to divide. Interphase कहाँ पे है? ये आई, कैपिटल I जो दिखाया है, ये इंटरफेज पूरा पिंक पिंक एरिया, और ये छोटा सा क्या है, स्लाइस ऑफ पिज्जा टाइप, ये है माइटोसिस, एक्चुअल सेल डिवीजन। तो इंटरफेज को डिफाइन कैसे करेंगे? इट इज द टाइम, ये टाइम को दर्शा रहा है, during which the cell is preparing for the actual cell division to happen. और इसमें हो क्या रहा है, सेल ग्रोथ हो रही है इस इंटरफेज में, इसमें डीएनए रेप्लिकेशन हो रही है in an orderly fashion, orderly manner, sequential manner. और कैसे इंटरफेज को डिफाइन कर सकते हैं? बड़ा simple definition, simply the phase between two mitosis, plural आ गया तो ई आ जाएगा। Mitosis is also called multiplication division, equational division भी इसको बोल देते हैं। इक्वेशनल क्यों बोलते हैं? क्योंकि अगर टू एन लेके चला cell, parent cell two N है, तो जो प्रोडक्ट्स बनेंगे, जो डॉटर सेल्स बनेंगे, वो भी सारे टू एन टू एन होंगे। एक से दो सेल बनाता है माइटोसिस पहले डॉटर सेल्स, फिर वो फर्दर मल्टीप्लाई कर सकते हैं। Finally the child, the offspring. इसकी भी सारे somatic cells, body cells two N होंगे, यानी diploid. G one, S, G two, ये तीन एरियाज देख रहे हैं, बड़े बड़े एरियाज। ये सारी क्या है? इंटरफेज। ये देखो, prophase, metaphase, anaphase, telophase, cytokinesis are the various stages और phases of capital M mitosis, cell division actual. और ये जी जीरो, जी जीरो थोड़ा अलग सा है, इनएक्टिव स्टेज है, quiescent phase of the cell है। जब सेल कहता है कि और नहीं, बस और नहीं, जब सेल थक जाता है तो वो जी जीरो में चला जाता है। जीरो मतलब एक्चुअल विश्राम, inactivity by the cell, no cell division at all, quiescent stage when the cell will not divide. G one stage को देखते हैं। This is the first stage, phase you can say of interphase. इसमें सेल क्या करता है? सेल ग्रो करके दिखाता है। सेल की ग्रोथ होती है, विकास होता है, वृद्धि होती है, सेल बड़ा होने लग जाता है और उसके पार्ट्स भी नेचुरली ग्रो कर रहे होते हैं। जब वो बड़ा हो रहा है तो उसके ऑर्गेनेल्स भी और उगेंगे, बढ़ेंगे, मल्टीप्लाई होंगे। सेकंड स्टेज देखो, ये आ गई, जी वन की बात कर ली हमने, एस आ गई सेकंड स्टेज, सिंथेसिस स्टेज। ये थी गैप वन, जी वन को बोलते हैं गैप वन पूरा नाम। एस का मतलब है सिंथेसिस फेज, एस का मतलब है synthesis phase. Here the DNA will double up, यानी कि क्रोमोसोम भी डबल अप हो जाएँगे। लेकिन क्रोमोसोम जैसे ये ऐसे सिंगल पड़ा था ना, तो ये ऐसे डबल अप हो जाएगा, इस तरह की शक्ल बन जाएगी इसकी, यानी क्रोमेटिड एक एक्स्ट्रा पैदा हो जाएगा इसमें। ये जो टांग सी है, दो आर्म्स और आ जाएँगी।
क्रोमोसोम डबल अप हो गए हैं, लेकिन उनका नंबर अगर गिनो तो ये भी एक है, ये भी एक है, तो वो नंबर सेम रहता है। Chromosome number will remain the same in the organisms which are about to multiply, the cells which are about to multiply. That is the synthesis stage, very important. DNA doubles up. G2, the third stage of interphase. Here the RNA will develop, RNA doubles up, protein increases, all the proteins required for actual cell division, they will be formed, they will be increased in G2. उसके बाद क्या हुआ जी? इंटरफेज खत्म, माइटोसिस शुरू। उसके बाद सेल की मर्जी कि वो जी ज़ीरो में जाए या ना जाए, या फिर से इंटरफेज में जाके नेक्स्ट साइकिल अंडरगो करे। इस तरह से ये साइकिल चलता रहता है, जीवन चक्र चलता रहता है सेल का, सेल मल्टीप्लाई करते रहते हैं। आपके स्कूल में एक प्ले दिखाया गया, नाटक दिखाया गया स्टेज पे, और आपने भी खूब क्लैपिंग की, क्लैप क्लैप क्लैप, वाह जी वाह, बहुत अच्छा नाटक। जो नाटक मंचन हुआ वो तो था केवल दस मिनट का ऑन the stage, लेकिन आपको पता है, आपको नहीं पता चल पाया कि पीछे का, पर्दे के पीछे क्या-क्या हुआ था। पूरे एक महीने से तैयारी चल रही थी। ये करेक्टर्स, कलाकार ढूंढे गए, चुने गए, ये देखो। फिर कहानी को संवाद वगैरह दिए गए, डायलॉग सबको बांटे गए, ये भाई तेरा डायलॉग है, ये उसका है। और प्रैक्टिसेस की गई, खूब रिहर्सल हुई, कई कई देर डेली प्रैक्टिस हुई। और फिर फाइनली कपड़े वगैरह चुन लिए गए, मार्केट जा जाके खरीद के लाए, भाई तू ये पहनियो, ये चुन्नी और ये मटका काम आएगा, ये नेकलेस, ठीक है। यानी कि पूरा ताम झाम, ये सारा क्या है जो मैंने दर्शाया इस वाले पेज पे, ये दिखाया है इंटरफेस को। पूरा ताम झाम तैयारी जो सेल की डिवीज़न के लिए करती है वो स्टेज है इंटरफेस। और जो एक्चुअल नाटक दिखाया था वो है माइटोसिस, सेल डिवीज़न। तो इंटरफेज 95% जो लेती है सेल साइकिल का time duration, it is the preparation going on for mitosis. और ये प्रेपरेशन क्यों ज़रूरी है, इतना सारा टाइम क्यों लिया, गवाया? साइज भी इंक्रीज हुआ इसी में, सेल ग्रोथ होती रही, किसमें, जी वन और जी टू ये फेजेस हैं इसके, सेंटर में आती है एस, तो जी वन पहला phase, synthesis phase, G two यानी gap two, gap one synthesis, gap two are the three stages, three phases found in interphase. ये लाइन से चलती है, G one S G two. Growth हो रही है जी वन में और जी टू में, सिंथेसिस हो रहा है मटेरियल्स का, डीएनए का सिंथेसिस स्टेज में। तो ये सब क्या है? वो इसलिए क्योंकि माइटोसिस में जो डॉटर सेल्स बनते हैं वो बराबर क्रोमोसोम्स लेके बनते हैं, जैसा पेरेंट्स के होते हैं उतना ही क्रोमोसोम नंबर रहता है, मेंटेन्ड होता है। Three stages, phases of I, that is interphase of a cell cycle. कौन सी तीन स्टेजेस हैं? फर्स्ट स्टेज जी वन यानी gap one stage, second stage S synthesis stage, third stage in the sequence G two gap two stage और फेज। इन सब में होता क्या है, रिपीट करते हैं, याद करते हैं। माइटोसिस और डीएनए रेप्लिकेशन, डीएनए डबलिंग के बीच में जो स्टेज आती है उसको बोलते हैं गैप वन यानी G one. It is a part of interphase, I told you. This corresponds to the interval between mitosis and DNA replications. During gap 1, the cell remains metabolically active and keeps on showing cell growth. ये वृद्धि करता रहता है सेल इस दौरान। इंटरफेज की वो कौन सी स्टेज है जिसमें डीएनए डबल अप हो जाएगा in every cell, amount of DNA it doubles, यानी कि DNA replication takes place, chromosome amount doubles, chromatin doubles. Yes, S stage, synthesis stage of interphase. एक और इसकी पहचान है कि the chromosome number remains the same even though the, कैसे भाई, क्योंकि क्रोमोसोम ये था और इसका जब बढ़ाया या डबल अप किया, कैसे किया, इसकी आर्म्स देखो डबल अप हो गई हैं, ये तो दो आर्म्स हैं, यहाँ पे चार आर्म्स हो गई हैं। इस तरह से क्रोमोसोम का मटेरियल बढ़ जाएगा, डीएनए बढ़ जाता है, डबल अप हो जाता है, लेकिन क्रोमोसोम नंबर तो सेम रहेगा, रिमेन सेम। भाई ये भी एक क्रोमोसोम है और ये भी एक ही क्रोमोसोम कहलाता है। The third stage of interphase is G two यानी कि गैप टू। ये एस के बाद की स्टेज है। इसमें प्रोटीन सिंथेसिस हो रहा है, प्रोटीन बन रहे हैं धड़ाधड़। क्यों? It is to prepare for actual cell division.
और सेकंड इसका फीचर, सेल ग्रो होता रहता है, सेल ग्रोथ होती रहती है, वृद्धि होती रहती है। What is this small M phase shown in this diagram, in this cell cycle diagram? It is the mitosis, cell division stage mitosis shown here. In human beings, human cells, it takes 1 hour to divide from 1 to 2 daughter cells. हमारे में क्या होता है, टू एन होता है डिप्लॉयड सेल, 46 क्रोमोसोम्स बनते भी कितने हैं, 46, 46 बॉडी सेल्स यानी कि सोमैटिक सेल्स यानी डॉटर सेल्स पैदा हो जाते हैं, टू एन ईच। उसके बाद दिखाई गई है, फिर रिवाइज करते हैं। देखो जी ज़ीरो क्या थी, गैप ज़ीरो, जिसमें इनएक्टिविटी, सेल काम नहीं करता, मतलब अरे काम तो करता है, प्रोसेसेस सारे हो रहे होते हैं सेल के, लेकिन मल्टीप्लिकेशन नहीं करता, सेल डिवाइड नहीं करेगा यहाँ पे। जी वन एस और जी टू, ये सारा क्या है, ये पूरा है interphase. So how to define mitosis? It is a type of cell division. Cell division का प्रकार है एक। आपको पता है सेल डिवीजन दो तरह की होती हैं, माइटोसिस और मियोसिस। तो यहाँ माइटोसिस की बात कर रहे हैं। It is a cell division in which the cell multiplies, divides to two daughter cells. The daughter cells are found to be identical to each other. बिल्कुल एक जैसे होते हैं दोनों, very similar, true copy of each other and also the true copy of the parent cell. दोनों ही डॉटर सेल्स की ये पहचान है कि वो एक दूसरे से भी बिल्कुल सेम होंगे, कैरियोटाइप, जीनोटाइप सब कुछ जो देखा जाए, जीन्स वगैरह सेम लेके होंगे और पेरेंट्स सेल से भी बहुत मिलते जुलते होंगे, सिमिलर होंगे, डिट्टो कॉपी होंगे, ट्रू कॉपी होंगे। दूसरा कि क्रोमोसोम नंबर भी सेम रहता है माइटोसिस में, ये भी इसका सेकंड फीचर है। अगर ये टू एन था तो ये भी टू एन टू एन, अगर ये वन एन सेल लेके चले थे पेरेंट सेल तो one N one N daughter cells बनेंगे। एक सेल से दो डॉटर सेल्स बनते हैं। In the cell cycle mitosis is placed like this, very short duration, only 1 hour in case of human cell on an average when it is grown in culture. Mitosis की further stages, sequences, phases क्या हैं? पहली है प्रोफेज, फिर है metaphase, then comes the anaphase, after that followed by telophase. ये जो है ना वन टू थ्री फोर जो फेज फेज बोली हैं मैंने, ये सारी कहलाती हैं karyokinesis. Division of the nucleus first occurs in mitosis. After that last में साइटोकाइनेसिस आ जाती है, यानी division of the cytoplasm as the name of indicates, as the word indicates, and hence two daughter cells, 2n diploid. Diploid से ही शुरू किया, डिप्लॉयड ही एंड हो गए, दो डॉटर सेल्स बन गए। माइटोसिस। ये एक सेल है, मैं थक चुका हूं कह रहा है, इनएक्टिव स्टेज की बात हो रही है। बताइए कौन सी स्टेज, कौन सी फेज ऑफ सेल साइकिल की बात की जा रही है यहाँ पे? यस, जी जीरो की बात हो रही है। गैप जीरो एक ऐसी छोटी सी स्टेज जिसमें कोई कोई सेल्स चले जाते हैं और अगर वो उसमें चले जाते हैं तो वो इनएक्टिव हो जाते हैं, वो कार्य नहीं करेंगे, आगे डिवाइड नहीं करेंगे। कार्य तो कर रहे होते हैं, कैसे कार्य कर रहे होते हैं भाई? कि सेल मेटाबॉलिकली एक्टिव होता है, सारे काम पूरे कर रहा होता है भाई, मेटाबॉलिकली एक्टिव होता है। कैसे काम भाई? परिवहन, ट्रांसपोर्ट ऑफ मटेरियल्स करना है अगले को, और इनटेक ऑफ फूड करना है, गैस एक्सचेंज करना है, वेस्ट को बाहर फेंकना है और मूवमेंट करनी है, ये सब तो वो करे जा रहा है, लेकिन रिप्रोड्यूस, मल्टीप्लाई नहीं कर रहा केवल। किसमें? जी जीरो में आके, इस वाली स्टेज में आके। किसकी? सेल साइकिल की। G zero quiescent stage, temporary inactivity shown by cells. कब तक? जब तक उसको बुलावा ना आ जाए कि अरे सेल जागो और कार्य करो, मल्टीप्लाई करो। कब? कोई रिक्वायरमेंट हो मान लो बॉडी की, ऐसी आ जाए, कोई इमरजेंसी आ जाए, जैसे सेल इंजरी वगैरह, तब ये एक्टिव हो जाता है और डिवाइड करने लग जाता है, जी जीरो से बाहर निकल आता है। जी जीरो में जाता कब है? जी वन से एग्जिट करके जी जीरो में चला जाता है। This is the parent cell. इससे बन रहे हैं दो डॉटर सेल्स। अगर पेरेंट सेल टू एन लेके चले थे यानी डिप्लॉयड, तो डॉटर्स भी two N two N cells. This is the characteristic feature of mitosis. That is why mitosis is very helpful in growth, because one cell gives rise to 2, 2 to 4, 4 to 8, and that is how cell growth and multiplication takes place. Hence, mitosis is also called multiplication division.
Equational division. Mitosis cell division represents the M phase, which is very short. In human beings, it is only of 1 hour duration on an average. And if you see here, याद आ रहा है ये क्या बने हुए हैं, क्या है ये, किससे मिलता जुलता है ये वाला एक सेल? हाँ, एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है ये, तो क्या है ये? अमीबा। अगर ये एक अमीबा बना हुआ है और ये डिवाइड करता है जी, किससे करता है? बाइनरी फिशन, यानी कि एक से बनेंगे दो, बाइनरी फिशन। तो बाइनरी फिशन होने के लिए हमने छोटी क्लासों में अगर आपको याद हो तो ये वाला डायग्राम देखा हुआ है, बड़ा कॉमन, कि पहले न्यूक्लियस खींच रहे हैं, ऐसे खींच रहा है, इलोंगेट हो रहा है एंड डिवाइड हो रहा है न्यूक्लियस फाइनली, और फिर फाइनली ये जो है ना फर्रो क्रिएट हुई है और ये डीपन होके दो डॉटर सेल्स बन गए हैं। इसका मतलब अगर अमीबा से दो डॉटर सेल्स, दो अमीबा डॉटर अमीबी बने हैं, अमीबी बने हैं, तो वो पहले कौन टूटा है? पहले न्यूक्लियस टूटता है, उसके बाद साइटोप्लाज्म टूटा, देखो तब जाके दो सेल बने हैं। तो इसी से हमें समझ में आ रहा है कि हर सेल डिवीज़न में पहले कैरियोकाइनेसिस होता है, यानी कि न्यूक्लियर डिवीज़न होती है, फिर साइटोकाइनेसिस यानी कि cutting of the cytoplasm, division of the cytoplasm होता है। तो माइटोसिस में भी ऐसे ही है, karyokinesis and then cytokinesis in a sequence, in an order. Mitosis, a type of cell division that occurs in diploid somatic cells, body cells, and in gonads, that is testes and ovary of animals, at the time of germ cell formation, that is when they multiply. In plants, mitosis occurs in both 1n as well as 2n cells. In this division, the number of chromosomes remains the same, that is the main feature. In the parents and the progeny, the number of chromosomes remains the same. Thus, it is also called, mitosis is called equational division. Equational division It is divided into two parts, karyokinesis and cytokinesis. The division of the nucleus is the first in the sequence, karyokinesis. The nucleus divides into two and it is divisible into further, karyokinesis is further divisible into prophase, metaphase, anaphase and telophase. Four stages. Cytokinesis, as the name indicates, breakdown of the cytoplasm. The cytoplasm divides now after the nuclear division. Thus, you get two daughter cells out of one. The various stages of mitosis. Karyokinesis, divisible into prophase, metaphase, anaphase, telophase, and then occurs the cytoplasm division, cytokinesis. Cell cycle की इंटरफेज ख़त्म हो चुकी है, जो कि तीन हिस्सों में थी, G one, S, G two. G two तक वो काम पूरा हो चुका है और उसके बाद शुरू होती है एम, यानी कि mitotic phase, very small, only one hour duration. तो ये एम के बारे में बात कर रहे हैं, अब शुरू हो रही है mitosis. Karyokinesis starting with prophase stage. The first stage, the first phase. The features of prophase are, it occurs after G2, that, it, that is ending of the interphase. Prophase में क्या हो रहा है? क्रोमेटिन कंडेंसेशन। ये जो क्रोमेटिन थ्रेड है, नेटवर्क है, जाल है पूरा क्रोमेटिन का, थ्रेड्स, ये वाटर लूज कर करके श्रिंक होएँगे, ऐसे ऐसे इकट्ठे कॉइल अप हो जाएँगे और बॉडीज बना देंगे, रॉड शेप स्ट्रक्चर बना देंगे निश्चित, जिनको बोलते हैं क्रोमोसोम्स। तो ये दो क्या बनाए हुए मैंने, या ग्रे ग्रे, ये हैं क्रोमोसोम्स का शक्ल। और क्या फीचर्स हैं प्रोफेज के? Centrioles. You know in the animal cells there are centrioles, जो कि डबल अप हो चुके हैं इंटरफेज में, और जो एक जोड़ा है वो चलता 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 दूसरे पोल में पहुँच जाएगा, यानी दोनों पोल अपने अपने सेंट्रियोल्स लेके बैठे हैं। अब ये नज़ारा है, ये पोल्स बन चुके हैं जो बिल्कुल एजेस ऑफ the cell हैं, जहाँ पे सेंट्रियोल पहुँच जाते हैं उनको पोल्स कह देते हैं। और ये सारा मैंने क्या बनाया, साइटोप्लाज्म है जी ये, और सेल का चित्र है ये, न्यूक्लियस बना हुआ है। और क्या-क्या होता है प्रोफेज में? जो सेंट्रियोल पहुँचे थे ना दोनों पोल्स पे, ये रहा पोल और यहाँ भी है एक पोल, वहाँ पर ये पहुंचकर स्पिंडल फाइबर्स बनाने लग जाते हैं, प्रोटीन के थ्रेड्स, पतले पतले threads, spindle fibres, mitotic spindles. और ये देखिए न्यूक्लियस बना हुआ है, साइटोप्लाज्म, इस तरह से चित्र बनेगा। ये क्या है? सेंट्रियोल्स। एक और अजीब बात होती है प्रोफेज में, उसका फीचर है कि Golgi body, endoplasmic reticulum, nucleolus, nuclear membrane all start disappearing, disintegrating, you won't see them. ये एक सेल है जो इंटरफेज में है, रेस्टिंग स्टेज एंड हो रही है इंटरफेज मान लो, तो ये उसका डायग्राम है। इसमें हमें क्रोमेटिन थ्रेड्स दिखाई दे रहे हैं, क्रोमेटिन सेंट्रियोल्स दिखाई दे रहे हैं, दोनों तरफ आ गए हैं और साइटोप्लाज्म नज़र आ रहा है। और अब आ जाते हैं प्रोफेज का डायग्राम कैसे बनाएँगे। पोल्स दिखाएँगे दो, स्पिंडल फाइबर्स बनने शुरू हो गए हैं, किसके द्वारा? सेंट्रियोल्स के द्वारा। ये देखो, ये जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर शुरू हो गए बनने बनने, यहाँ पे भी ये बन रहे हैं क्या? स्पिंडल फाइबर्स। और क्रोमोसोम्स नज़र आ रहे हैं हमें, रॉड शेप स्ट्रक्चर्स, क्रोमेटिन नहीं, क्रोमोसोम बन चुके हैं अब ये। ये है डिसइंटीग्रेटिंग न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, टूट रही है देखो, और न्यूक्लियोलस भी टूटता नजर आ रहा है। Second stage of mitosis, karyokinesis, metaphase. In this there is complete disintegration of the nuclear envelope. Nuclear membrane बिल्कुल टूट चुकी है। ये बहुत ही छोटे ड्यूरेशन की होती है मेटाफेज, शॉर्ट ड्यूरेशन, और क्रोमोसोम्स भी बिल्कुल थिक होकर रॉड शेप्ड बन चुके हैं प्रॉपर, इस तरह से नजर आते हैं। दो क्रोमेटिड्स के बने होते हैं, क्रोमेटिड्स।
ये क्रोमेटिड्स क्या होते हैं भाई? ये एक क्रोमोसोम है पूरा, इसका इतना हिस्सा अगर आप आधा देखो ये वाला, तो ये क्या है? एक क्रोमेटिड, और ये दूसरा वाला दूसरा क्रोमेटिड, तो कुल दो क्रोमेटिड इसमें नजर आ रहे हैं। ये जो आधे आधे हिस्से हैं ये एक क्रोमेटिड है। तो two chromatids are found in the chromosome. The chromosomes come and arrange themselves on the equator. Equatorial plate जो होती है सेंटर में एक सेल के, invisible line, imaginary line created by us only, हमने सपोज की है एक सेंटर में लाइन, उस इक्वेटोरियल प्लेट पर क्रोमोसोम अरेंज कर लेते हैं, अपने आप को आकर बैठ जाते हैं। और पोल्स पे आपको पता है स्पिंडल फाइबर्स बनने शुरू हो गए हैं। Spindle fibers will attach with the kinetochore of the chromosomes. अब ये काइनेटोकोर क्या है, आपने पढ़ा हुआ है पहले। ये एक डिस्क शेप्ड स्ट्रक्चर्स होते हैं जो सेंट्रोमियर, ये क्रोमोसोम है, सेंट्रोमियर के आसपास डिस्क शेप्ड स्ट्रक्चर्स पड़े होते हैं काइनेटोकोर्स, जिनके द्वारा अटैच किया जाता है, जो अटैच होते हैं, काइनेटोकोर अटैच होते हैं स्पिंडल फाइबर्स के साथ। This is the diagram of prophase where you can see rod-shaped chromosomes have been formed, nuclear membrane disintegrating, then the spindle fibers forming, nucleolus disintegrating, becoming absent, the poles have been created, centrioles have reached the poles. And metaphase की बात हो रही थी। मेटाफेज का डायग्राम कैसे बनेगा? क्रोमोसोम्स पहुँच चुके हैं इक्वेटोरियल प्लेट पे। ये जो नीली नीली सी प्लेट बनाई हुई है, इक्वेटर बनाया हुआ है ये सेल का सेंटर इमेजिनरी, और ये पोल्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो स्पिंडल फाइबर्स थे ना, ये अटैच हो गए हैं काइनेटोकोर से, किसके? क्रोमोसोम के। यहाँ पे काइनेटोकोर, काइनेटोकोर्स पड़े होते हैं, उनके साथ अटैच हो जाते हैं स्पिंडल फाइबर्स। इस प्रकार से chromosomes are found in the centre, lying down in the centre of the cell on the equator. कोई पूछे कि पोल क्या है, तो poles are the imaginary ends of a cell where centrioles are found and they form the spindles. Equator क्या है? Again it is an imagination, imaginary line running in the center of the dividing cell where the metaphase chromosomes come and lie. Look at these diagrams A, B and C. इनमें क्रोमोसोम्स कौन-कौन से हैं, कहाँ पे हैं एग्जैक्टली क्रोमोसोम्स? हाँ, बी और सी क्रोमोसोम्स हैं प्रॉपर, ए नहीं है। ये क्रोमेटिन नेटवर्क कह जात, कहलाते हैं इसको, क्रोमेटिन थ्रेड कह देते हैं, क्रोमेटिन मटेरियल कहते हैं। लेकिन इनसे बनने हैं क्रोमोसोम कब? जब ये लूज करेंगे वाटर, आपको पता है कंडेंसेशन से। तो ये रॉड शेप्ड बॉडीज हैं जिनको क्रोमोसोम्स बोल देते हैं। हेरिडिटरी इंफॉर्मेशन रखते हैं हमारे बारे में, पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग्स को पहुंचाते हैं। बहुत ही काम की चीज़ क्रोमोसोम्स। और क्या ये वाला भी क्रोमोसोम है और ये वाला भी? हाँ, जबकि ये देखने में बड़े अलग-अलग हैं। इसमें ऐसी खाली दो आर्म्स बनाई हुई हैं, इसमें मैं चार आर्म्स बना के बैठी हुई हूँ। तो क्या ये दोनों ही क्रोमोसोम्स हैं? हाँ, ये दोनों ही क्रोमोसोम्स हैं। कभी स्टेज वाले क्रोमोसोम्स दिख जाते हैं सेल में, कभी ऐसे वाले पर पड़े होते हैं क्रोमोसोम सेल के अंदर। वो डिपेंड करता है stage to stage, but they are both of them called chromosomes only. ये दो क्रोमेटिड्स दिख रहे हैं, एक क्रोमोसोम का हिस्सा, इसमें दो क्रोमेटिड्स हैं। क्रोमेटिड फिर याद दिला दूँ, ये एक क्रोमेटिड और इसी के साथ यहाँ पे और ये थोड़ा सा सेंट्रोमियर और ये आर्म दूसरा chromatid, two chromatids in a chromosome. यहाँ पे सेंट्रोमियर दिखाया है, जो सेंटर वाला एरिया है, सेंट्रोमियर कहलाता है, round. These are the arms. और काइनेटोकोर भी दिखाया गया है, disc shaped structure with which the spindle fibers attach during cell division. A very small question for you again. A diagram, B diagram. Look at A. What are these red red lying here in the nucleus? ये न्यूक्लियस बनाया गया है, इसमें क्या पड़े हैं? क्रोमोसोम्स। हाँ, क्रोमोसोम्स। कितने? गिनना। हाँ, चार। क्लियरली आप कहोगे चार ही तो हैं, दिख तो रहे हैं सामने। हाँ, चार क्रोमोसोम्स। ये भी एक न्यूक्लियस का चित्र है, बी वाला। इसमें आपको ये लाल लाल क्या दिख रहे हैं? हैं? ये भी क्रोमोसोम्स हैं। अच्छा, ये भी क्रोमोसोम्स हैं और रॉड शेप्ड। ये कितने पड़े हैं गिनना? हम्म, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः पड़े हैं chromosomes. Correct, correct. Anaphase, the third phase और स्टेज ऑफ what? Karyokinesis. वो कर रहे हैं ना, कैरियोकाइनेसिस कर रहे हैं, डिवीजन ऑफ न्यूक्लियस कर रहे हैं, कैरियोकाइनेसिस। फीचर्स क्या हैं इसके, एनाफेज के? The chromosome lying on the equator, equatorial plate divides. Each of the chromosome will divide into two. It will split into half.
तो एक ही क्रोमोसोम के दो हिस्से होने वाले हैं। कैसे? यहाँ पे कट आएगा, कट कट कट, ये एक हिस्सा, ये दूसरा, और ये दोनों हिस्से क्या कहलाते हैं? हमें तो पता है कि क्रोमेटिड कहलाते हैं। ये दो क्रोमेटिड्स ये सेपरेट हो गए, हो गए भाई। लेकिन ये क्रोमेटिड नहीं कहलाएँगे, अब ये कहलाएँगे क्रोमोसोम्स। सेकंड पॉइंट क्या है? ईच क्रोमोसोम, हाँ क्रोमोसोम कहेंगे ना इनको, क्रोमेटिड नहीं कहेंगे, moves to the opposite pole, starts moving to the opposite pole in anaphase. Just for reminding sake, ये मेटाफेज का चित्र है जिसमें पोल बनाए गए हैं। ये, ये क्या बाउंड्री जो बनाई गई है, ये सेल मेम्ब्रेन है या न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है? आपको क्या लग रहा है? हाँ, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन तो गायब हो चुकी है कब की, तो ये सेल मेम्ब्रेन है जो बनाए जा रहे हैं। और साइटोप्लाज्म में ही सीधे ये सब कुछ पड़ा हुआ है, ये जो पड़ा हुआ है साइटोप्लाज्म है ये सारा। तो स्पिंडल फाइबर्स दिख रहे हैं, यस। और इक्वेटर पे कौन पड़ा है? क्रोमोसोम्स पड़े हैं। एनाफेज का डायग्राम, पोल के तरफ कौन चलने लग गया है? क्रोमोसोम्स खुद चलने लगे हैं? नहीं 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 नहीं, इनके काइनेटोकोर्स जो स्पिंडल फाइबर से जॉइंट हैं, कनेक्टेड हैं, और स्पिंडल फाइबर्स कहाँ कनेक्टेड हैं? पोल के साथ कनेक्टेड हैं। यहाँ पे सेंट्रियोल ने बनाया इनको। तो ये जो स्पिंडल फाइबर्स हैं ये श्रिंक वगैरह करते हैं, और इनके मूवमेंट से, इनकी श्रिंकिंग वगैरह से क्रोमोसोम खींचे चले आते हैं। ये खींचते हैं धागे से, क्या? स्पिंडल फाइबर्स जो कि प्रोटीन के बने हुए हैं, और उनकी मूवमेंट के कारण ही क्रोमोसोम ऊपर खींचते चले जाते हैं, ऊपर जाते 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 जाते, डोरी से बंधे हुए। कि हम तुम चोरी से बंधे एक डोरी से। हाँ, इस डोरी में ये देखिए कि आगे कौन है और पीछे कौन है। आगे ले लीड कर रही है सेंट्रोमियर, राउंड स्ट्रक्चर, ये जो येलो येलो बनाया ये लीडिंग स्ट्रक्चर है, और इसके पीछे पीछे इसको फॉलो कौन कर रही है? Arms of the chromosome. अभी टॉपिक चल रहा है डिवीजन ऑफ न्यूक्लियस, उसकी चौथी स्टेज है टीलोफेज। टीलोफेज को अगर याद रखना हो ना तो ऐसा याद रखो कि जो प्रोफेज होती है ना, उसमें जो भी इवेंट्स होते हैं उसका ऑलमोस्ट ऑपोजिट, उल्टा होता है। किसमें? टीलोफेज में। मतलब इसमें अगर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन हटती है और चली जाती है, डिसअपियर होती है, तो इसमें आ जाती है, सब कुछ उल्टा पुल्टा। याद रखने के सेक के लिए बता रही हूँ। तो फीचर्स क्या हैं टीलोफेज के? Chromosomes have already reached the poles, पहुँच चुके हैं पोल्स पे chromosomes. Second point, chromosomes start gaining water कंडेंसेशन का ऑपोजिट हो रहा है, वाटर ले रहे हैं वो, तो उससे क्या है, फैल रहे हैं वो और क्रोमेटिन थ्रेड्स बन रहे हैं from the chromosomes, loose loose thread like structures. Nuclear envelope starts reappearing in telophase. Nucleolus also दर्शन देने लग जाएगा, रीअपियर करने लग जाएगा, आने लग जाएगा। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, गोल्गी बॉडीज, ये सब दर्शन दे देंगे। इन माइटोसिस और M of the cell cycle, we have already covered karyokinesis. The next stage is, following stage is cytokinesis, division of the cytoplasm. ये कैसे होता है? दो न्यूक्लियाई हमें नजर आ रहे हैं, बन चुके हैं पहले ही। अगर आप, अ, माइक्रोस्कोप के नीचे देखेंगे तो आपको दो न्यूक्लियाई नजर आने वाले हैं इन द पेरेंट सेल, और दोनों ही न्यूक्लियाई में कितने क्रोमोसोम पड़े हैं गिनना जरा, एक और ये दो, दो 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 क्रोमोसोम नजर आ रहे हैं कुल। जैसा हम लेके चलेंगे वैसा ही मिलेंगे ना, हम जैसा स्टार्ट करेंगे ना पेरेंट सेल में, हमारे ऊपर है कि हम कितने पेरेंट सेल में क्रोमोसोम लेके चलते हैं। डायग्राम बनाने के तौर पे हम कितने क्रोमोसोम लेके चले हैं उस पर डिपेंड करेगा कि यहाँ पर अब कितने नज़र आते हैं हमको कुल। हाँ, तो ये साइटोप्लाज्म है, यहाँ पर एक फर्रो क्रिएट हो गई है and this furrow will deepen and deepen. ये जो फर्रो की बात कर रहे हैं हम, ये बात कर रहे हैं एनिमल सेल्स की। There will be pinching off, two daughter cells thus formed. बिल्कुल अलग-अलग देखो दो सेल्स बन गए। इस प्रकार से एक सेल ने जो पेरेंट सेल हम लेके चले थे कितने बना दिए, दो डॉटर सेल्स बना दिए, जैसे प्रॉमिस किया था। इसी को तो बोलते हैं mitosis. I told you that cytokinesis in the plant cell differs from that of the animal cell slightly. क्यों? क्योंकि सेल वॉल ना रिजिड होती है, सेल वॉल सेंटर में फॉर्म होने लग जाएगी, सेल के सेंटर में ही शुरू हो जाती है fragments in the form of plates, pieces, fragments. ठीक है, इसको बनाने में गोल्गी बॉडीज का भी योगदान होता है। और ये एक्चुअली रिप्रेजेंट किसको कर रही है? मिडल लेमेला को रिप्रेजेंट करती है, जो मिडल लेयर होती है आपको पता है सेल वॉल की, तो ये मिडल लेमेला ही है जो बनने लग रही है शुरू में। हाँ, मिडल लेमेला आपको पता है कैल्शियम पैक्टेट की बनी होती है। ठीक है, और सेकंड पॉइंट क्या बनता है कि ये जो सेल प्लेट बनी है, सेल वॉल बननी शुरू हुई है, ये ग्रो करने लग जाती है, आगे आगे को बाहर को और साइड के फ्रेगमेंट्स के साथ जुड़ जाती है और एक पूरी सेल वॉल बन जाती है। We can see the parent cell With which we have ended up. Plant cell है लेकिन ये एनिमल सेल नहीं है, मान लो। सेल प्लेट बनेगी पहले, फ्रेगमेंट्स, पीसेस और कैल्शियम पैक्टेट, मिडल लेमेला, ये सब रिप्रेजेंट कर रही है इस, ये सेल प्लेट इसको, और सेंटर में शुरू हो गई है। लेकिन ये चलते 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 उगते उगते ग्रो करते करते पूरी हो जाएगी और साइडों से भी ज्वाइन कर जाएगी सेल के साथ, सेल वॉल के साथ।